हेलो फ्रेंड, नमस्ते। आज हम आपको आलू दम बनाना बताएंगे। ये मैंने आलू उबाल के बनाया, ये बहुत ही अच्छी सब्ज़ी बनी है। आप इस तरह से बनाइएगा। इसके आगे अंडा भी फेल है। ये मैंने उबले हुए आलू ले लिए हैं और इसको छील लिया है और इसको चाकू की सहायता से मुझे चारों तरफ से ऐसे कट लगा देना है छोटे-छोटे में। और इसके लिए मैंने मसाला ले लिया है। ये प्याज है, लहसुन है, हरी मिर्च है और ये एक टमाटर ले लिया मैंने। हल्दी है, नमक, जीरा और हल्दी पाउडर। अब इसको जो मैंने प्याज ले रखा था और हरी मिर्च, वो अदरक, सॉरी लहसुन और ये मैंने गरम मसाला लिया है खड़ा, उसको हम पीस लेंगे, मिक्सर में हम पीस लेंगे। इस तरह से देखिए मैंने इसका पेस्ट बना लिया है। और ये आलू है, अब आलू को हम कढ़ाई में इस तरह से चारों तरफ से गोथ लेना है और उसको मुझे गैस पे मैंने कढ़ाई रख दी है। कढ़ाई में तेल गरम हो गया है, तेल गरम हो तभी डालें और उसको फुल आंच में फ्राई करें। सारे आलू को हाई फ्लेम पे ही इसको करें। थोड़ा सा जब लाल हो जाए, करारापन, तब उसके बाद हम इसको निकाल देंगे। ये देखिए मेरा लगभग लाल हो गया है। अब इसको हम निकाल देंगे। अब हम इसकी ग्रेवी तैयार करेंगे। इसके लिए मैंने दूसरी कढ़ाई रख दी है, उसमें हम थोड़ा सा सरसों का तेल डालेंगे और इसमें हम डालेंगे जीरा, हरी मिर्च और ये तेज पत्ता डाल दिया है मैंने। अब इसको अच्छे से भून लेंगे हम।
ये मैंने भून लिया, इसमें मैंने जो
भूनने के बाद जो मैंने प्याज का पेस्ट बनाया था लहसुन का, अब उसमें मैंने डाल दिया है। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसको हम अच्छे से भून लेंगे। तब इसमें हम डालेंगे मसाला। ये है हल्दी पाउडर और ये है धनिया पाउडर मिक्स है। इसमें सारे मसाले मिक्स होते हैं, वही वाला मिक्स मसाला डाल दिया मैंने। और इसमें स्वाद अनुसार नमक। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और मसाले को बढ़िया से पका लेंगे। फिर उसके बाद हम फिर इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे ताकि मसाला है जो मेरा अच्छे से भुन जाए। अब इसे हम मिक्स कर देंगे। थोड़ा सा पानी डाल दिया है। अब इसको हम भून लेंगे और मसाला मेरा भुन जाएगा। देखिए मसाला तेल छोड़ दिया है। अब इसमें हम बारीक कटा हुआ टमाटर डाल देंगे। देखिए मसाला मेरा भुन गया है।
मसाला तेल छोड़ दिया है। अब इसमें हम टमाटर डाल देंगे और टमाटर को भी अच्छे से मिक्स करके हम भून लेंगे। थोड़ा सा मेरा टमाटर गल जाए, उसके बाद इसमें हम जो आलू को मैंने फ्राई कर रखा था उसको भून लेंगे। उसको हल्का सा मसाले में भी हम उसको एक मिनट के लिए भूनेंगे। इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। फिर उसके बाद हम एक मिनट भूनने के बाद इसमें हम पानी डाल देंगे। आपको जितनी ग्रेवी की ज़रूरत हो पानी डाल दीजिए। ये थोड़ी सी थिक और थोड़ी सी गाढ़ी रहती है, तभी ये अच्छा लगता है आलू दम की सब्ज़ी। और ये देखिए मेरी आलू दम की सब्ज़ी तैयार हो गई है। मैंने एक ढक दिया एक मिनट के लिए और ये देखिए सब्ज़ी तैयार हो गई है। अब इसको हम कटोरे में निकालेंगे। आलू दम की सब्ज़ी आप इसको पूड़ी के पराठे के साथ और चावल के साथ भी खा सकते हैं। मेरी वीडियो अच्छी लगे तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर कीजिएगा। नए हैं तो बेल आइकन प्रेस कीजिएगा। वीडियो की सारी नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचती रहेगी। अपने फैमिली में शेयर कीजिएगा। धन्यवाद।